बारिश के बाद मौसम खुशनमा हो गया है और प्रकृती ने हर्याली की चादर रोली है एमपी के परियटन और दार्मिक्स थलों के नजारे लोगों को खुब लुभा रहे हैं यहां के मालवा क्षेत्र में ऐसे कई मंदिर हैं जो फिमस तो नहीं है लेकिन इतने खुबसूरत और मनमुहक हैं कि लोग दूर दूर से यहां आते हैं नीमच और अतलाम में कुछ जगेह मंदिर जाने के लिए जहरने के नीचे से होकर गुजरना होता है बारिश के बाद यहां लोगों की भीड उमरने लगी है सेलाना शिवगर रोड पर सेलाना से पांच किमीद बढ़ा केदार एश्वर है महादेव मंदिर लगभक्षे सौ मीटर गहराई में पहाडों के बीच है यहां तीन मनमुहग ज़रने हैं मंदिर का रास्ता इन ज़रनों के बीच से होकर गुजरता है बारिश के बाद यह ज़रने पूरी बाहार पर है जर्णों का पानी मंदिर के सामने बनेकुन में गिर रहा है कहते हैं मंदिर करीब 300 साल पुराना है यहां की एक रियसत के राजा ने इस मंदिर का निर्मान करवाया था सावन महीना होने से कल्यान के दारेश्वर मंदिर पर शिव भक्तों का जमावडा लगा हुआ है पर दो और चोटे चोटे ज़रने हैं जो बारिश में मंदिर परिसर की खूबसूरती बढ़ा रहे हैं रतलाम से लगबग 8 के मीदूर स्थित यह पूरी तरह प्राक्रितिक स्थान चोटी नदी का पानी लगबग 10 मीटर 29 से गिरता है 15 मीटर चोड़ाई में गिरते ज़रने क को देखने का अपना ही आनंद है इसी तरह शहर से करीब 8 के मीदूर जामन पाटली में हाल ही में हुई बारिश के बाद खूबसूरत नजार दिख रहा है जिला मुख्याले से 45 के मीदूर मनासा तेहसी के कमजाडा से 3 के मीदूर भरडादों का ज़रना भी परियाटकों के लिए आकरशन का किंद्र है यहां तीन नदियों का संगम होता है नदी के आसपास शेर की गुफाएं हैं जिला मुख्याले से 14 के मीदूर हरकी आखाल के समीप जाजू सागर डेम प्राक्रितिक नजारों एवर्म हर्याली से आच्छा देत हो गया है यहां तक पहुचने के के लिए रोड वेंज प्राइवेट बस एवर्म टैम्पो की सुविधाय उपलब्ध है जिला मुख्याले से करीब 26 कि मीदूर 60 फीट उचा प्राक्रितिक जरना एवर्म स्टाब डेम पर बहने वाली चादर परियाटकों के लिए आकरशन केंद्र है यहां मंभाउन वर्म प्राइवेट बस एवर्म टैम्पो की सुविधाय उपलब्ध है जिला मुख्याले से करीब 26 कि मीदूर 60 फीट उचा प्राक्रितिक जरना एवर्म स्टाब डेम पर बहने वाली चादर परियाटकों के लिए आकरशन केंद्र है यहां मंभाउन वर्माता विराजित है जिन ओर लाजब नग फ्राक्रित प्राइवें थाएवर्म टेम्ट जर बड़ाते है जिला शेवर्म टीटि करम है जिला मंभाऊन टीट